नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, shaniwar का दिन shani dev को समर्पित होता है। इस दिन shani dev की पूजा आराधना की जाती है। इसीलिए shaniwar के दिन ऐसे कोई भी कार्य नहीं करने चाहिए जो shani dev को अप्रिय है। दोस्तों, shani dev को प्रसन्न करने के लिए हम कई उपाय करते हैं। shani dev को उनकी प्रिय वस्तुएं चढ़ाते हैं, साथ ही shani dev की प्रिय वस्तुओं का दान भी करते हैं। जिस प्रकार से shani dev को कुछ वस्तुएं प्रिय होती है, वैसे ही shani dev को कुछ चीजें अत्यंत अप्रिय होती है। shaniwar के दिन इन चीजों को छूना तो दूर, इनकी तरफ देखना भी अशुभ माना जाता है। अन्यथा व्यक्ति को shani dev के दंड का ही सामना करना पड़ता है। shani dev को ये चीजें इतनी अप्रिय है कि जो भी इन्हें धारण करता है, shani dev उसे कभी क्षमा नहीं करते। उस व्यक्ति को shani dev की कुदृष्टि का सामना करना पड़ता है। चाहे देवता हो या मनुष्य, सभी shani dev की कुदृष्टि से भयभीत रहते हैं। शास्त्रों में साफ साफ बताया गया है कि जो मनुष्य इन वस्तुओं को अपने पास रखता है, वह shani dev की कुदृष्टि से बच नहीं सकता। दोस्तों, shani dev इस पृथ्वी लोक के एकमात्र न्यायाधीश है। सूर्यपुत्र शनि मृत्यु लोक के एक ऐसे स्वामी है जो समय आने पर मनुष्य के अच्छे और बुरे कर्मों के आधार पर उसे सजा देते हैं। shani dev जिस पर प्रसन्न होते हैं उसे धन संपत्ति, ऐश्वर्य और मोक्ष प्रदान करते हैं। कहते हैं कि शनि पापियों के लिए अत्यंत दुखदायक है। शनि की दशा आने पर मनुष्य के जीवन में उतार चढ़ाव आते हैं, जिससे किसी भी मनुष्य का जीवन डगमगा सकता है। परंतु shani dev अच्छे कर्म करने वालों के लिए अत्यंत शुभ फल देते हैं। shani dev को वे लोग अत्यंत प्रिय है जो न्याय से धन प्राप्त करते हैं, हमेशा अपने शरीर को स्वच्छ रखते हैं, समय समय पर अपने नाखून तथा बाल काटते हैं। shani dev को दान धर्म करने वाले लोग भी प्रिय होते हैं। ऐसे लोगों को shani dev सभी प्रकार के सुख देते हैं। जो लोग कुत्तों को पालते हैं अथवा उन्हें shaniwar के दिन रोटी खिलाते हैं, shani dev उन पर हमेशा मेहरबान रहते हैं। जो मनुष्य पशु पक्षियों को परेशान नहीं करते, उनकी सेवा करते हैं, ऐसे लोग shani dev को प्रिय होते हैं। shaniwar के दिन उपवास करने वाले मनुष्य को shani dev आरोग्य प्रदान करते हैं, उनके सभी रोगों का नाश करते हैं। जो लोग shaniwar के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा करते हैं अथवा शमी के वृक्ष की पूजा करते हैं, इन वृक्षों के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाते हैं, शनि उन्हें कभी कष्ट नहीं देते हैं। आइए जान लेते हैं shani dev की प्रिय और अप्रिय वस्तुओं के बारे में। दोस्तों, अगर आप shani dev को सच्चे मन से मानते हैं तो कमेंट में जय shani dev अवश्य लिखें। साथ ही वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहली बात है दोस्तों, shani dev को काला रंग अत्यंत प्रिय है।
इसीलिए शनिवार के दिन काले रंग की चीजों को धारण करना बहुत ही शुभ होता है। शनिवार को शनि मंदिर में आप काले वस्त्र धारण करके अवश्य जाएं। shani dev प्रसन्न होकर आपकी मनोकामना को अवश्य पूर्ण करेंगे। शनिवार के दिन काले रंग की चीजों का दान करना बहुत ही शुभ होता है। शनिदेव की कृपा पाने के लिए आप शनिवार को काले तिल का दान जरूर करें। शनिवार को लोहे की वस्तुओं का दान करना भी शुभ होता है, किंतु इस दिन लोहे से बनी चीजें खरीदनी नहीं चाहिए। शनिवार के दिन आप काले रंग के जूते अथवा चप्पल शनि मंदिर में जाकर गरीबों को दान में दें। ऐसा करने पर शनिदेव अत्यंत प्रसन्न होते हैं और सुख समृद्धि प्रदान करते हैं। शनिवार के दिन झाड़ू खरीदना बहुत ही शुभ होता है। शनिदेव को स्वच्छता अत्यंत प्रिय है और झाड़ू स्वच्छता करने के काम आती है, इसीलिए इस दिन झाड़ू खरीदकर अपने घर पर लाएं। इससे धन संपत्ति में वृद्धि होती है। शनिवार को झाड़ू का दान करना भी शुभ होता है। शनिवार के दिन नमक खरीदना अशुभ माना गया है। इससे मनुष्य को कर्ज संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। शनिवार के दिन ईंधन खरीदना भी अशुभ माना जाता है। इसीलिए शनिवार को रसोई गैस, माचिस अथवा केरोसिन भूल से भी नहीं खरीदना चाहिए। आइए जान लेते हैं शनिवार को कौन सी चीजों से दूर रहना चाहिए। शनिवार के दिन शराब से दूर रहना चाहिए। शनिवार के दिन शराब पीने वालों पर शनिदेव अपनी कुदृष्टि डालते हैं। शनिवार के दिन शराब को छूना तो दूर, उसे पीने का मन में विचार भी नहीं लाना चाहिए, अन्यथा व्यक्ति को शनिदेव के दंड का सामना करना पड़ सकता है। शनिवार के दिन दूसरों का धन गलत तरीके से लेना अथवा चुराना बहुत ही अशुभ माना जाता है। ऐसे लोगों के धन को छूना भी नहीं चाहिए जो दूसरों को लूटकर धन प्राप्त करते हैं। शनिवार के दिन ब्याज भी नहीं लेना चाहिए, अन्यथा shani dev भयंकर दंड देते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें और कमेंट में जय शनिदेव अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।